आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी यूज़ करते हैं कोई भी ओप्पो का फ़ोन और अगर आप अपने फ़ोन में किसी भी एप्लीकेशन के नोटिफिकेशंस को ऑफ़ करना चाहते हैं या फिर बंद करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशंस एंड स्टेटस बार, इस पर आपको टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पर ऊपर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा नोटिफिकेशंस का, इस पर आपको टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पर ये थोड़ा सा टाइम लेगा और कुछ सेकंड्स में आपके सामने आपके फ़ोन की सभी एप्लीकेशंस आ जाएंगी। यहाँ पर आप जिस भी एप्लीकेशन के नोटिफिकेशंस को ऑफ़ करना चाहते हैं यानी कि बंद करना चाहते हैं, आप उस ऐप पर टच कर दीजिए। तो जैसे कि यहाँ पर हम व्हाट्सएप पर टच कर देते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले ऑन लॉक स्क्रीन। अगर आप चाहते हैं इस ऐप के नोटिफिकेशन आपको लॉक स्क्रीन पर शो ना हो तो इसे बंद कर दीजिए। अगर आप यहाँ पर पूरी तरह से इस ऐप के नोटिफिकेशंस को ऑफ करना चाहते हैं तो ऊपर मिलेगा आपको अलाउ नोटिफिकेशंस, इस पर टच करके यहाँ पर इस ऐप से कोई भी नोटिफिकेशंस अब रिसीव नहीं होंगे। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।